दोस्तों, अगर आप instagram की पुरानी आईडी को वापस लाना चाहते हैं, पुराने instagram account को ओपन करना चाहते हैं, अगर आपको नहीं पता है कि आपने कौन सा ईमेल एड्रेस लगाया था, कौन सा मोबाइल नंबर लगाया था और क्या पासवर्ड लगाया था, अगर आप अपने पुराने अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने पुराने instagram account को वापस ला सकते हैं। वीडियो को कंप्लीट देखना गाइस, तभी आप समझ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी FeatureTech यूट्यूब चैनल में। गाइस चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस जैसे आप सामने देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने अपने instagram को ओपन किया है। अब यहाँ पर मेरे पास एक पुराना account है, उसको मैं यहाँ पर लॉगिन करने वाला हूँ without email address, without phone number, without password के, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल पर आना है, ठीक है। अगर आपका एक नया account open किया है तो आपको अपनी प्रोफाइल पर आना है, उसके बाद इस account को स्विच करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ऐड account के ऊपर क्लिक करता हूँ, उसके बाद लॉगिन इनटू एग्जैक्ट account के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा कुछ इस तरीके का, ठीक है। आपको क्या करना है, स्विच account के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा get help with login in, ठीक है। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये नया पेज आ जाता है लॉगिन हेल्प, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं सबसे टॉप पे दिया है user name, email address, your phone number, ठीक है। अगर आपका एक पुराना account है, आपने बहुत पहले बनाया था, अगर आप उसको दोबारा से ओपन करना चाहते हैं, अगर आपको नहीं पता है कि आपने उसमें कौन सा ईमेल एड्रेस लगाया था, कौन सा आपने फ़ोन नंबर लगाया था, ठीक है, और कौन सा आपने पासवर्ड लगाया था, अगर आपको नहीं पता है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले गाइज आपको यूज़र नेम पता होना चाहिए। जो भी आपका यूज़र नेम होगा आपने उसको यहाँ पर टाइप करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी मेरा पुराना यूज़र नेम है उसको यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने यूज़र नेम को टाइप कर दिया है, ठीक है। आपने भी अपना जो पुराना यूज़र नेम है उसको टाइप करना है। अगर आपको नहीं पता है कि यूज़र नेम कहाँ पर मिलेगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूंगा कि आप कैसे यूज़र नेम को ले सकते हैं instagram से, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा है कांट रीसेट योर पासवर्ड, ठीक है। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है, कांट रीसेट योर पासवर्ड के ऊपर, ठीक है। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा कुछ इस तरीके का, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया है choose a way to recover your Instagram account. आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर दिया है, व्हाट्सएप नंबर दिया है, ठीक है, और ईमेल एड्रेस भी यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है, जिससे आप ये पता लगा सकते हैं कि कौन सा फ़ोन नंबर आपने instagram account में लगाया था और कौन सा आपने जीमेल account लगाया था, ठीक है।
अगर आपने फ़ोन नंबर लगाया होगा तो आपने फ़ोन नंबर को सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है, ठीक है। अब जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पर ओटीपी ऐड करेंगे तो आपके पास न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपके पास ये मोबाइल नंबर भी नहीं है, ठीक है, तो आपके पास जीमेल तो होगा, आपने जीमेल को सिलेक्ट करना है। जैसे आप इसको सिलेक्ट करेंगे, आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके जीमेल पे भी एक कोड आ जाएगा, ठीक है। आपने जीमेल को चेक कर लेना है, ठीक है। अगर आपके पास जीमेल भी नहीं है तो आपको क्या करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद नीचे ही आपके सामने एक ऑप्शन दिया है ट्राई अनदर वे, ठीक है। आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे टॉप वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, I have forgotten my password and can't reset it, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, no request help for friends के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आ रहा है choose two friend on Instagram who can confirm your identity. यहाँ पर इंस्टाग्राम बता रहा है कि आपको दो लोगों को सिलेक्ट करना होगा। जैसे आप गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा कुछ इस तरीके का, ठीक है। अब यहाँ पर आपने दो लोगों को सिलेक्ट करना होगा। जैसे आप दो लोगों को सिलेक्ट कर लेते हैं उन दोनों के पास आपका कंफर्मेशन नोटिफिकेशन जाएगा, ठीक है। अगर वो दोनों एक्सेप्ट कर लेते हैं, अगर दोनों में से कोई एक भी एक्सेप्ट कर लेता है तो आप अपने instagram account को लॉगिन कर पाएंगे इजी ही, ठीक है। तो यहाँ पर आपने उन लोगों को सिलेक्ट करना है जिनको आप जानते हैं, ठीक है, जो आपके जान पहचान के हैं, जिनके साथ आपका कांटेक्ट होता है, ठीक है। आपने उन लोगों को सिलेक्ट नहीं करना है जिनके साथ आपका कांटेक्ट नहीं होता है, ठीक है। उन लोगों को सिलेक्ट करना है जिनके साथ आपका कांटेक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आप उन लोगों को सिलेक्ट कर लेते हैं, सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं सेंड रिक्वेस्ट, एक रिक्वेस्ट जाएगी। अगर वो एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आपको न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। 48 घंटे का टाइम दिया है, 48 घंटे के अंदर आप न्यू पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं और आप पुराने अकाउंट को लॉगिन कर पाएंगे इजी तरीके से, ठीक है। यहाँ पर आपको सेंड रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सेंड रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इन दोनों के पास ये रिक्वेस्ट जा चुकी है, ठीक है। अगर इनमें से कोई एक भी मेरा फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेता है तो आपको पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा और आप इजी ही अपने instagram account को लॉगिन भी कर पाएंगे।
तो इसी तरीके से आप अपने instagram account को रिकवर कर सकते हैं without email address, without phone number, without password के, ठीक है। अगर नहीं होता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर देना, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा, ठीक है। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर करना। FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए गए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।